ओम शान्ती 24 पांच 2021 की साकार मुरली मीठे बच्चे तुमने रावड की मत पर बाप की गलानी की तो भारत कौणी तुल्ले बना अब उसे पहचान कर याद करो तो धनवान बन जाएंगे प्राश्न सीड़ी के चित्र में कौन सा वंडरफुल राज समाया हुआ है उत्तर आधा कल्प है भक्ती की डांस और आधा कल्प है ज्यान की डांस जब भक्ती की डांस होती है तो ज्यान की नहीं और जब ज्यान की होती है तो भक्ती की नहीं आधा कल्प रावड की प्रालब्द चलती और आधा कल्प तुम बच्चे प्रालब्द भोगते यह गोहे राज सीड़ी के चित्र में समाया हुआ है गीत ओम नमोश्यवाई ओम शान्ती बाब बैट समझाते हैं भक्ती मारग में बहुत ही भक्ती की डांस की ग्यान की डांस नहीं की भक्ती की डांस जब होती है तो ग्यान की नहीं जब ग्यान की होती है तो भक्ती की नहीं क्योंकि भक्ती की डांस उतरती कला में ले जाती है सत्युक्त्रेता में भक्ती होती नहीं भक्ती शुरू होती है द्वापर से जब भक्ती शुरू होती है तो ग्यान की प्रालब्ध पूरी हो जाती है फिर उतरती कला होती है कैसे उतरते हैं सो बाप बैट समझाते हैं मैं कल्प कल्प आकर बच्चों को कहता हूं तुम बच्चों ने हमारी बहुत ही गलानी करती है जब जब भारत में इस आदी सनातन देवी देवता धर्म की बहुत बहुत गलानी होती है तब मैं आता हूँ गलानी किसको कहा जाता है वह भी समझाते हैं बाप कहते हैं मैं विकारी नर्कवासी भारत को आकर कल्प कल्प स्वर्गवासी बनाता हूँ तुम मेरी गलानी आसुरी मतपर करने के कारण कितने कंगाल बन गए हो राम राज्य था अभी है रावड राज्य जिसको हार और जीत दिन और रात कहा जाता है अब विचार करो मैं कब आऊं जिनों को राज्य दिया वही राज्य गमा बैठे हैं हिसाब किताब तो सारा समझाया ही है मैं आकर वर्षा देता हूँ फिर रावड आकर तुमको श्रापित करते हैं भारत को खास दुनिया को आम भारत की महिमा का भी किसको पता नहीं है पहले पहले भारत ही था कब था कैसे था कौन राज्य करते थे किसको भी कुछ पता नहीं है कुछ भी समझते नहीं है जो देवता थे शकल मनुष्य की शीरत देवताओं की थी अब सूरत भल मनुष्य की है सीरत आसुरी है जिसको समझाते हैं वह समझते नहीं है क्योंकि पारलोकिक बाप को ही नहीं जानते हैं और ही बैट गाली देते हैं बाप की गलानी करते करते बिलकुल ही कौणी तुल्ले बन गए हैं भारत का डाउन फॉल हो गया है ऐसी हालत जब होती है बाप कहते हैं तम मैं आता हूँ अभी तुम बच्चों को सम्मुक समझा रहा हूँ कल्प पहले भी ऐसे ही समझाया था यह दैवी संप्रदाई की स्थापना हो रही है मनुष्य से देवता बन रहे हैं मनुष्यों को यह पता ही नहीं है कि बाप कब आते हैं सत्युक त्रेता में तुम बड़ी खुशी में प्रालब्द भोकते हो फिर द्वापर से रावण का श्राप पाते पाते बिलकुल ही खत्म हो जाते जैसे देवतायं प्रालब्द भोकते भोकते त्रेता के अंत में खत्म हो जाते हैं फिर रावण की आसुरी प्रालब्द शुरू होती है भक्ती भी पहले आव्यविचारी होती है फिर व्यविचारी होती है सीड़ी ठीक बनी हुई है हर एक चीत सतो प्रधान सतो, रजो, तमो बनती है हांद पढ़ती है तुम बच्चों को समझाया तो बहुत अच्छी रीती जाता है परन्तु धारणा कम होती है कोई में तो समझाने का बिल्कुल अकल ही नहीं है कोई अच्छे अनुभवी हैं जिनकी धारणा बड़ी अच्छी होती है नमबर वार तो होते हैं न स्टूडेंट एक समान नहीं होते कुछ न कुछ नमबर जरूर रखेंगे कोई को भी समझाना है बहुत सहज बाप कहते मुझे याद करो मैं तुम्हारा बेहत का बाप सिर्ष्टी का रचायता हूं मुझे याद करने से तुमको बेहत का वर्षा मिलेगा याद से ही खाद निकलेगी सिर्फ यह समझाओ कि तुम भारतवासी सत्योग में सतोप्रधान थे अभी कल्योग में तमोप्रधान बने हो आत्मा में खाद पड़ती है पवित्र होने विगर कोई वहाँ जा नहीं सकते नई दुनिया में है ही सतोप्रधान कपड़ा नया है तो कहेंगे सतोप्रधान फिर पुराना तमोप्रधान हो जाता है अभी सब का कपड़ा फटने लायक है सब जड़ जड़ीबूत अवस्था को पाए हुए है जो विश्व के मालिक थे वही बिलकुल गरीब बने है फिर उनको ही साहुकार बनना है इन बातों को मनश्य नहीं जानते भारत स्वर्ग था इन लक्षमी नरायन का राज्य था और सब धर्म वाले तो बाद में आए है बाग तुमको रियल बात बैट समझाते हैं गीता का देखो कितना मान है पढ़ते पढ़ते बिलकुल ही नीचे गिर गए तब पुकारते हैं हे पतित पावन आओ हम भ्रस्टाचारी बन गए हैं सदगती तो भगवान ही दे सकते हैं बाकी शास्त्रों में तो सब है भक्ती मार गए तुमारी बुद्धी में बैठा हुआ है हम बाबा के ग्यान से देवता बनते हैं अब सारी दुनिया से वेराग्य है सन्यासी भी भक्ती करते हैं गंगा इसनानादी करते हैं न भक्ती भी सतो प्रधान फिर रजो तमो होती है यह भी ऐसे है आधा कल्प दिन आधा कल्प रात गाई जाती है ब्रह्मा के साथ जरूर ब्राम्हनों का भी होगा तुम अभी दिन में जाते हो भक्ती की रात पूरी होती है भक्ती में तो बहुत दुख है उनको रात कहा जाता है अंधेरे में धक्के खाते रहते हैं भगवान से मिलने के लिए भक्ती मार्ग में सदगती देने वाला कोई होता नहीं तुम्हारे सिवाए कोई भी यतार्त रिथी भगवान को नहीं जानते आत्मा भी बिंदी परमात्मा भी बिंदी यह बात कोई भी समझ ना सके परमात्मा ही स्वयमाकर ब्रह्मातन से समझाते हैं उन्होंने फिर भागी रत बैल के रूप में दिखाया है अब बैल की तो बात ही नहीं बाप सब बाते अच्छी रीती समझाते हैं परंतु किसकी बुद्धी में पूरी रीती बैटता नहीं बाप बैट समझाते हैं बच्चे मैं तुम्हा अत्माओं का बाप हूँ तुम मुझे याद करो और वर्षे को याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे फिर भी कहते हो भूल जाते हैं वा ऐसे साजनवा बाप को भूलना चाहिए इस्तरी पती को अत्वा बच्चे कभी बाप को भूलते हैं क्या यहां तुम क्यों भूलते हो कहते भी हो बाबा आप हमको स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं फिर भी भूल जाता हूँ बाप कहते याद नहीं करेंगे तो अंदर जो कट चड़ी है वह कैसे निकलेगी मुख्य बात है ही याद की अपना कोई दूसरे धर्म से तालुक नहीं है स्कूल में तो हिस्ट्री जोगरफी समझाते हो कोई तो बिलकुल समझते नहीं बाप पढ़ाते हैं यह बुद्धी में बैठता नहीं अच्छा बाप और वर्षा तो याद करो कि यह भी भूल जाते हो जिसके लिए आधा कल्प से भक्ती करते आए उस बाबा को याद नहीं करते तुम बच्चों की बुद्धी में हैं अब हम यह शरीर छोड राजाई में जाएंगे यह अंतिम जन में हैं सुक्ष्मे बतन में उनके फीचर्स तो वही देखते हो बैकॉंट में भी देखते हो जानते हो या मम्मा बाबा ही लक्ष्मी नरायन बनते हैं तुम जब सत्यूग में रहते हो तो समझते हो कि यह एक शरीर छोड दूसरा लेना है वहां उनको यह पता नहीं रहता कि सत्यूग के बाद त्रेता आएगा दौा पर आएगा हम उतरते जाएंगे ज्यान की बात नहीं रहती पुनरजनम लेते रहते हैं वहां आत्म अभिमानी रहते हैं फिर आत्म अभिमानी से देह अभिमानी बन जाते हैं यह नौलिज सिर्फ तुम ब्राम्हनों को है और कोई के पास नहीं है यह ज्यान ज्यानेश्वर को ज्यानेश्वर जो ज्यान का सागर बाप है वही सुनाते हैं जरूर ब्रह्मा के बच्चे ब्राम्हनों को ही सुनाएंगे ब्रह्मा के बच्चे हैं ब्रामन संपरदाय रात दिन का फर्क है तुम पुरुषार्थ कर संपूर्ण गुनवान बनते हो संपूर्ण निर्विकारी ग्रहस्त विवहार में रहते भी तुम बाप को याद करो कर्म तुकरना ही है बुद्धी का योग बाप के सांथ लगा रहे कर्म भल कोई भी करो बढ़ाई का काम करो वर राजाई करो राजजनक का भी गायन है ना राजाई करते रहो परंतु बुद्धी का योग बाप के सांथ लगाओ तो वर्षा मिल जाएगा पाप कहते हैं मन मनाभव मामिकम याद करूं शिव बाबा कहते हैं सिर्फ शिव कहने से लेंगे याद आएगा और तो सब के शरीर का नाम लिया जाता है पाठ शरीर से बजाते है अभी तुमको आत्म अभिमानी बनाया जाता है जो आधा कल्प चलता है इस समय सब ही हैं देह अभिमान में वहां आत्म अभिमानी होंगे यता राजा रानी तथा प्रजा आयू तो सबकी बड़ी होती है यहां सबकी आयू कम है तो बाप सम्मुक बैठ समझाते हैं बच्चों को कितना अच्छी रीती समझाते हैं हे आत्माओं क्योंकि आत्मा ग्यान लेती है धारणा आत्मा में होती है बाबा को शरीर तो है नहीं आत्मा में सारा ग्यान है आत्मा भी स्टार है बाबा भी स्टार है वह पुनर जनम नहीं लेते हैं आत्माएं पुनर जनम लेती हैं इसलिए बाबा ने काम दिया था कि परम प्रमात्मा की महिमा और बच्चे की महिमा लिख कर आओं। दोनों की अलग अलग है। इस दुनिया से वेराग भी चाहिए अर्थात देह सहे देह के सब सम्मंद छोड़ अपने को आशरीरी आत्मा समझना है। उनको यही समझाना है श्य बाबा ब्रमा द्वारा कहते हैं कि मुझे याद करो तो याद से तुम्हारी खाद निकल जाएगी। तुम विश्नुपुरी के मालक बन जाएंगे। विश्नुपुरी ही स्वर्ग पुरी है। तो जितना हो सके बाब को याद करो जिस बाब को आधा कल्प याद किया अब वह सम्मु खाए हैं। कहते हैं मुझे याद करो उनको कोई भी जानते नहीं। खुद ही आकर अपना परिचय देते हैं। विकर्म विनाश होंगे और तुम पवित्र बन पवित्र दुनिया के मालिक बनेंगे। विकर्म कोई भी नहीं करना है अच्छा, मीठे मीठे सिकलेदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौनिंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चो को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाप ददा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते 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 धारणा के लिए मुख्य सार पहला पुरशार्थ कर संपूर्ण गुणवान बनना है कर्म कोई भी हो लेकिन बाप की याद में रहकर करना है कोई भी विकर्म नहीं करना है दूसरा यह पुराना कपड़ा शरीर जड़ जड़ी भूत है इससे ममत्व निकाल देना है आत्मा को सतोप्रधान बनाने का पूरा पूरा पुरशार्थ करना है वरदान करना और कहना इन दो को समान बना कर क्वालिटी की सेवा करने वाले सचे सेवाधारी भव सदा अटेंशन रहे कि पहले करना है फिर कहना है कहना सहज होता है करने में महनत है महनत का फल अच्छा होता है लेकिन यदि दूसरों को कहते हो स्वयम करते नहीं तो सर्विस की साथ साथ डिस सर्विस भी प्रत्यक्ष होती है जैसे अमरित के बीच विश की एक बूंद भी पढ़ने से सारा अमरित विश बन जाता है ऐसे कितनी भी सर्विस करो लेकिन एक छोटी सी गलती सर्विस को समाप्त कर देती है इसलिए पहले अपने उपर अटेंशन दो तब कहेंगे सच्छे सेवधारी स्लोगन अनेकता में एकता लाना बिगडी को बनाना यह सबसे बड़ी विशेशता है मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य चड़ती कला और गिरती कला की मुख्य जड़ क्या है बहुत मनशी है प्रशन पूछते कि जब इतना पुरशार्थ कर जीवन मुक्ति पद को पाते हैं तो फिर वहां क्या कारण बनता है जो हम नीचे गिरते हैं भल हम कहते हैं कि यह हार और जीत का खेल है इसमें चड़ती कला और उतरती कला होने का भी कोई कारण जरूर है जिस कारण के आधार पर यह खेल चलता है जैसे पुरशार्थ से हम चड़ रहे हैं वैसे गिरने का भी कारण जरूर है अब कारण भी कोई बड़ा नहीं है जरा सी भूल है जैसे परमात्मा कहता है मुझे याद करो तो मैं तुमको मुक्ती जीवन मुक्ती पद दूँगा वैसे ही जब body conscious देह अभिमानी हो परमात्मा को भूलते हैं तो गिरते हैं फिर वाम मर्ग में चले जाते हैं फिर पांच विकारों में फसने से दुख उठाते हैं तो यह हुआ अपना दोश ना कि रच्टा का दोश जो लोग कहते हैं दुख सुख परमात्मा ही देता है यह कहना बिलकुल रॉंग है बाबा सुक रचता है ना कि दुख रचता है बागी हम स्रेष्ट कर्म से सुक उठाते हैं और ब्रष्ट कर्म से दुख भोगते हैं बागी अच्छे कर्म कफल और बुरे कर्मों का दंड परमात्मा द्वारा अवश्य मिलता है परंतु ऐसे नहीं कहेंगे कि सुख दुख दोनों परमात्मा देता है नहीं परमात्मा तो चड़ती कला में हमारे साथ है बाकी गिराने वाली माया है कॉमन रीती में भी कोई साथ अत्वा मदद लेते हैं सुख के लिए बाकी दुख उठाने के लिए कोई किसका साथ नहीं देते बाकी तो जैसा जैसा कर्म वैसा वैसा फल की रिजल्ट तो इस ड्रामा के अंदर दुख सुक का खेल अपने कर्मों के उपर बना हुआ है परंतु तुछ बुद्धी मनुश इस राज को नहीं जानते अच्छा ओम शान्ती आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा करते रहो बाबा